हेलो एवरीवन, जैसा कि आप हमारे थंबनेल से जान चुके हैं, हम बात करने वाले हैं Jharkhand high court की वैकेंसी के बारे में। तो हम इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र पर चलेंगे। क्रोम ब्राउज़र पर चलेंगे और यहाँ पर हम सरकारी रिजल्ट की मेन वेबसाइट पर जाएंगे। तो इस पर हम क्या करेंगे, सरकारी रिजल्ट सर्च करेंगे। तो ये जो सरकारी रिजल्ट की मेन वेबसाइट पे हम जाएंगे तो ये सरकारी रिजल्ट ओपन हो गई। इसके हम मेन फर्स्ट वेबसाइट पे टच करेंगे तो ये मेन वेबसाइट का पेज ओपन हो जाएगा, जो कि सरकारी रिजल्ट। इस पर कोई भी vacancy, latest job, result, admit card सबसे पहले आ जाता है। तो आप देख सकते हैं लेटेस्ट जॉब सेक्शन में आपको ये देख सकते हैं Jharkhand high court assistant online form आ गया। ये आप देख सकते हैं JHC assistant online form आ चुका है। इसके बारे में हम कंप्लीट जानकारी प्राप्त करेंगे इस वीडियो में। तो हम इसको टच करेंगे। जैसे इसको टच करेंगे इसके मेन पेज पे आएंगे। इसमें फॉर्म कब फिल होगा, कितनी वैकेंसी है, इसके बारे में फुल डिटेल डिस्कस करेंगे।
तो इसका जो मेन पेज है ओपन हो गया है। आप देख सकते हैं Jharkhand high court JHC assistant requirement apply online form for 55 post, मतलब इसमें 55 पोस्ट है आपके लिए। आप इसके बारे में देख सकते हैं, ये झारखंड रांची, यहाँ पर ये फॉर्म फिल करना है। इसके बारे में इसका फॉर्म जो है 20/2/2024, मतलब आपका फॉर्म ये स्टार्ट कब होगा, 20 फरवरी 2024 से। इसकी लास्ट डेट है बाईस फर बाईस मार्च 2024 तक ये आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और 22 मार्च 2024 तक ही इसकी पेमेंट के भी लास्ट डेट है। तो आपका जो एग्ज़ाम डेट है एज़ पर शेड्यूल मतलब कर दिया जाएगा, शेड्यूल दे दिया जाएगा। और इसमें जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये चलान है। S C S T and S C और एस टी के लिए कितना है, एक सौ पच्चीस रुपये। तो इनके लिए पाँच सौ, इनके लिए एक सौ पच्चीस रुपये चलाना है। इसके बाद हम इसके बाद आप ये देख सकते हैं एज लिमिट आपकी कितनी होनी चाहिए, मिनिमम एज 21 ईयर और मैक्सिमम 35। इसके बीच में अगर हैं आप तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। प्लस आपके लिए इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे। आपकी जो एक एक दो हज़ार चौबीस तक 21 ईयर मिनिमम एज ज़रूर होनी चाहिए। इसके आगे हम चलेंगे। इसके आगे इसमें कितनी पोस्ट है, पचपन पोस्ट है, जो कि पोस्ट है असिस्टेंट की पोस्ट है। इसमें आपकी जो एलिजिबिलिटी है आपके लिए bachelor degree in any stream in any recognised university in India, मतलब किसी भी यूनिवर्सिटी किसी भी बोर्ड से हो, और अगर working computer knowledge and computer typing twenty word per minute ये भी आपका होना चाहिए, तब आप इस फॉर्म को फिल करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। इतना आपकी क्राइटेरिया होनी चाहिए। इसके बाद हम आगे चलेंगे तो इसमें जो जनरल के लिए है बाईस पोस्ट है, छः ई डब्ल्यू एस के लिए, चार B C first, B C second, S C और एस टी के लिए चौदह, टोटल पचपन पोस्ट है। इसके आगे हम चलेंगे तो इसमें आप देख सकते हैं इसका सिलेबस क्या होगा। लिंक एक्टिवेट हो जाएगा बीस फरवरी 2024 से फॉर्म फिल होना। इसके बारे में नोटिफिकेशन और हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो जैसा कि नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया है, इस पर हम चलेंगे तो इसके बारे में, इसमें जितनी पोस्ट है इसके बारे में दिया गया है। इसके बारे में इसमें जो पे स्केल मतलब आपकी जो सैलरी होने वाली क्या रहेगी, ये चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक होगी। इतनी आपकी ये क्या रहेगी, मतलब आपकी चौवालीस हज़ार नौ सौ से तो स्टार्ट ही होगी, तो इतने तक आपकी जा सकती है, एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक ये आपकी सैलरी रहेगी। लेकिन ये किसके लिए, हाई कोर्ट के लिए। तो मजाक एग्ज़ाम तो होने वाला नहीं है, तो इसलिए आप अगर आप इसके लिए तैयारी कर रहे हो तो फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें हम आपको बता दे रहे हैं फॉर्म कब से फिल होगा और कब तक नहीं फिल होगा, इसका सिलेबस क्या होने वाला है। सिलेबस जो, जो आपका पहले सिलेबस रहा, इसके बाद आपकी जो इसमें क्या क्या लगेगा, जो कलर स्कैंड फोटोग्राफ लगेगा जो कि 10 के बी से 50 के बी के बीच में होना चाहिए। 10 के बी से 50 के बी के बीच में ये आपका फ़ोटो होना चाहिए, जो कि जे पी जी या जे पी जी कोई हो। इसके बाद 10 से 50 के बी के बीच में आपका सिग्नेचर भी होना चाहिए, ये भी को। इसके बाद सर्टिफिकेट जो आपका है वो 100 के बी से 200 के बी के बीच में होना चाहिए, ये भी आप चाहे जे पी जी में हो चाहे जे पी जी में हो। इसके बाद आप आगे चलेंगे तो इसमें ये तो चालान के बारे में बताएं, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद ये हम आपके एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में आ गए हैं। तो यहाँ से क्या रहने वाला है इसका एग्ज़ाम पैटर्न, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है, तो आप ये देख सकते हैं इसमें रिटन टेस्ट होगा नब्बे मार्क्स का, दो घंटे आपको समय मिलेगा। इसमें इसमें जो ये क्वालिफिकेशन मार्क है, जो ई डब्ल्यू एस हैं चाहे जनरल हैं, B C first B C second, इनके लिए फोर्टी परसेंट मार्क अलाउ है, मतलब इतना तो पक्का आपको लाना है। फिर एस सी एस टी के लिए तीस परसेंट। ये तो आपको पासिंग क्राइटेरिया है। इसके बाद जो कट ऑफ बनेगा आप उसमें आएंगे तो होगा आपका कंप्यूटर स्किल टेस्ट, जो ड्यूरेशन टाइम है पाँच मिनट में आपका सौ वर्ड रहे, रहेगा, जो कि बीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से रहेगा, ये हो जाएगा। इसके बाद आपका वाइवा, वो इसके लिए आपका वाइवा में क्या रहेगा, पंद्रह मार्क का रहेगा, पाँच मिनट फॉर ऑल कैटेगरी, चाहे जिस कैटेगरी के हैं वो पाँच मिनट रहेगा, ठीक, ये हो जाएगा। इसके बाद आपका सिलेबस रिटर्न में ये क्या क्या रहेगा, जनरल इंग्लिश रहेगी, ये हो गया। फिर ऑब्जेक्टिव जनरल नॉलेज रहेगा तीस मार्क का, इंग्लिश में आप देख सकते हैं बीस मार्क की रहेगी ये English grammar, English word power और इंग्लिश इससे जो दस मार्क का, और तीस का ये हो जाएगा। और तीस मार्क का क्या रहेगा, न्यूमेरिकल एबिलिटी एंड रीजनिंग, अपना मैथमेटिक्स एंड रीजनिंग के ये तीस क्वेश्चन रहेंगे, ये आपका रहेगा। फिर कंप्यूटर टेस्ट रहेगा, कंप्यूटर टेस्ट के बारे में तो आप डिस्कस, तो ये सिलेबस रहने वाला है। तो ये आपका सिलेबस हो जाएगा, ये इतना हो जाएगा। इसके बारे में इसके बारे में हम कंप्लीट जानकारी प्राप्त कर चुके हैं। फॉर्म कैसे फिल करना है, कैसे क्या रहने वाला है। अगर आपको अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चैनल का नाम है मिस्टर इंजीनियर। हम आपसे फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय।